हर हर महादेव किसान साथियों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel L.k Pal KHETIBARI में। किसान साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, भारत जैसे विशाल जनसंख्या वाले देश में खाद्य समस्याओं को सुलझाने में गेहूं एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। गेहूं की फसल में प्रमुख कीटों से नुकसान के कारण इसकी उत्पादकता में काफ़ी गिरावट हो जाती है। कभी-कभी तो किसान साथियों पूरी फसल चौपट हो जाती है। इसलिए अधिक से अधिक पैदावार पैदावार प्राप्त करने के लिए उन्नत किस्म के बीज, खाद और सिंचाई के साथ-साथ हानिकारक कीटों का उचित समय पर नियंत्रण भी बहुत ज़रूरी है। किसान साथियों, आज की इस वीडियो में हम गेहूं की फसल में जड़माहू के प्रकोप से बचाव तथा नियंत्रण से संबंधित जानकारी साझा करेंगे, जिसको अपनाकर किसान भाइयों इसका प्रबंधन करके अधिकतम गेहूं की पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। तो किसान साथियों, वीडियो में अंत तक बने रहें। जड़माहू कीट हरे रंग का जू की तरह होता है, जो कि ठंड एवं बादल वाले दिनों में, कहने का तात्पर्य है कि जब कुहासा ज़्यादा पड़ने लगता है, इस समय यह बहुत अधिक संख्या में गेहूं की कोमल जड़ों को, पत्तियों को तथा बालियों में घुस जाते हैं और जड़ों, जड़ तथा पत्तियों के रस चूसते रहते हैं, विशेषकर जड़ों को प्रभावित करते हैं। और किसान साथियों, ये कीट अपनी प्रजनन वृद्धि भी काफ़ी करते रहते हैं, क्योंकि इन्हें पर्याप्त मात्रा में भोजन मिल जाता है, जिस कारण इनकी दिन प्रतिदिन प्रजनन वृद्धि भी होती रहती है, जो बहुत ज़्यादा मात्रा में गेहूं की फसल को बर्बाद कर देते हैं। किसान साथियों, जो फसल अधिक खाद, अच्छी तरह से सिंचित और मिला मुलायम होते हैं, उन पौधों में यह कीट लंबे समय तक बने रहते हैं और रस चूसते रहते हैं। इन्हें पौधा जूं या पौधा खटमल आदि नामों से भी जानते हैं। इससे प्रभावित गेहूं की फसल की बात करें तो जिस खेत में इन कीटों का प्रकोप होता है, उस खेत की फसल, गेहूं की फसल की पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं, पौधे का विकास रुक जाता है और धीरे-धीरे पौधा सूखने लग जाता है, क्योंकि जो यह जड़माहू कीट होता है यह पौधे के रस को तथा पत्तियों के रस को चूसता रहता है, जिसके कारण चिपचिपा स्राव छोड़ता रहता है, जिसके कारण फफूंद का प्रकोप भी फसल में देखने को मिलता है। इसके नियंत्रण की बात करें तो इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ एस एल पचहत्तर एम एल प्रति एकड़ तथा थाइमोमिथन थाइमोमिथा जाम पच्चीस डब्ल्यू जी पचास ग्राम प्रति एकड़ या तो फिर किसान साथियों क्लोरोपायरीफॉस बीस सी सी पाँच सौ एम एल प्रति एकड़, इनमें से कोई भी जो आपके नज़दीक बाज़ार में उपलब्ध हो, लेकर 200 लीटर पानी में घोल बनाकर गेहूं की फसल में स्प्रे करें, जिससे इस समस्या से आप निजात पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो किसान साथियों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।